नमस्कार, मेरा नाम हिमांशु धवन और ये वीडियो ओलिगोस्पर्मिया के पेशेंट्स के लिए। अब ओलिगोस्पर्मिया वैसे सब समझते हो क्योंकि ओलिगोस्पर्मिया इज़ स्पर्म काउंट का कम होना। मैं अपनी हर वीडियो में बताता हूँ कि स्पर्म काउंट या मोटिलिटी का कम होना इट मीन्स कि आप ओलिगोस्पर्मिया में स्टैंड करते हो। ओलिगोस्पर्मिया ऐसा नहीं है कि रिकवरेबल नहीं है, क्योंकि बहुत से पेशेंट्स ओलिगोस्पर्मिया में रिकवर्ड है। वो इस वजह से रिकवर्ड है क्योंकि उनका प्रोसेस चल रहा है, स्पर्मेटोजेनेसिस का प्रोसेस चल रहा है। हमने सिर्फ एनहेंस करना होता है उस प्रोसेस को, एक तरीके से एनर्जी देनी होती है, जो एनर्जी मिल जाने के बाद वो अपने आप ही स्पर्म काउंट एनहेंस करेगा, इसके साथ साथ आपको मोटिलिटी एनहेंस करेगा और इसके साथ आपकी बॉडी की एनर्जी भी मेंटेन रखेगा। सो, अगर हम ओलिगोस्पर्मिया के बारे में बात करते हैं तो आज हम मैं एक अपने पेशेंट को डिस्कस करता हूँ। पेशेंट है वैसे बेसिकली आउट ऑफ इंडिया के, इंडिया से बाहर के पेशेंट हैं। बेसिकली जब वो आए थे हमारे पास, या समझ लीजिए वो आए नहीं थे, बेसिकली उन्होंने हमसे फ़ोन पे बात करी थी। उन्होंने जब हमको रिपोर्ट भेजी थी तो उसमें सिर्फ और सिर्फ उनके जो स्पर्म काउंट थे वो ट्वेल्व थाउजेंड स्पर्म काउंट थे और टेन परसेंट की मोटिलिटी थी, जो बहुत लो है। एज इन देखा जाए तो उससे कभी एज इन चाइल्ड गिफ्ट नहीं मिल सकता क्योंकि low sperm count is a big issue. But आज की डेट में उन्होंने ऑलमोस्ट मंथ एंड हाफ या मंथ के आसपास उन्होंने अपनी रिपोर्ट आज करवाई है, क्योंकि हम अपने हर पेशेंट को कहते हैं कि आप एक मंथ के बाद अपनी एक रिपोर्ट करवाइए ओलिगोस्पर्मिया के रिगार्डिंग। वो इसलिए कहते हैं क्योंकि उसमें हमें एक्चुअली ये फैक्ट पता चलता है, या इवन आपको भी पता चलता है कि आपने कितना स्पर्म काउंट एनहेंस कर लिया अपना, कितना आपने मोटिलिटी बढ़ा ली है, या कितने आपकी चीज़ें सेटल हो रही हैं। इस वजह से हम अपने हर पेशेंट को कहते हैं कि आप महीने बाद अपना एक टेस्ट करो। मैं बाकी सबकी तरह नहीं कहता कि आपको तीन महीने तक दवाइयाँ खानी पड़ेगी उसके बाद टेस्ट कराना, क्योंकि एक ट्वेंटी एट डेज़ की साइकिल हमारे में भी होती है, जो ट्वेंटी एट डेज़ की साइकिल को अचीव कर लेता है एज इन मेडिसिन में, तो उनकी रिपोर्ट में रिफ्लेक्ट हो जाता है। ये एक मिथ बनी हुई है कि तीन महीने तक आपको दवाइयाँ खानी पड़ती हैं उसके बाद रिपोर्ट करवानी पड़ती है, ऐसा कहीं नहीं है कुछ। और ऐसा भी नहीं है कि बीच में आप इंटरकोर्स नहीं कर सकते एज इन, क्योंकि बहुत से पेशेंट्स आते हैं या वो इधर उधर से जहाँ से भी ट्रीटमेंट ले रहे होते हैं वो यही बोलते हैं कि हमको इंटरकोर्स के लेने के लिए मना कर दिया गया। बट हमारे साथ ऐसा कुछ नहीं होता। हम मेडिकेशन सिर्फ और सिर्फ आपके प्रोसेस को एनहेंस करने के लिए देते हैं, ना कि आपको इंटरकोर्स को रोके, क्योंकि जब आप इंटरकोर्स को रोकोगे तो आपको ज़्यादा इशू होते हैं। जैसे वेरिकोसील में देखते हैं कि उनका पेन एनहेंस हो जाता है क्योंकि स्पर्मेटिक कॉर्ड फूलने की वजह से उनको पेन बढ़ जाता है। और वैसे ही ओलिगोस्पर्मिया में भी ये दिक्कत रहती है कि जहाँ पर अगर इंटरकोर्स नहीं करते एज इन, क्योंकि क्या होता है अगर आप देखोगे आप इंटरकोर्स नहीं करोगे तो पंद्रह दिन में या दस दिन में आपको नाइटफॉल हो जाएगा। नाइटफॉल का रीज़न यही है क्योंकि वो डेड स्पर्म है, वो निकलेंगे बाहर, आज नहीं तो कल निकलेंगे, बट वो निकल देंगे बाहर, दस दिन में लेंगे या पंद्रह दिन में निकलेंगे, वो निकल जाएंगे, क्योंकि वो बेसिक हमारी बॉडी का फिनोमिना है। बॉडी का फिनोमिना काम इस तरीके से करता है, कोई चीज़ फिल हो रही है किसी ना किसी रीज़न से, वो आज नहीं कल एग्जिट होगी। तो उस पेशेंट जो मैं बात कर रहा था अभी आपको, जो आउट ऑफ इंडिया के पेशेंट थे, उनकी मोटिलिटी जो एनहेंस हुई है वो तकरीबन 17% गई है। कॉज ऑफ सिर्फ हमने उनको सिर्फ ओलिगोस्पर्मिया की मेडिकेशन प्रोवाइड करवाई थी और इसके साथ साथ उनका जो एनहेंस हुआ है वो स्पर्म काउंट एनहेंस हुआ है। उनका 12,000 स्पर्म काउंट से सीधा 5.78 मिलियन स्पर्म काउंट। क्योंकि बहुत से आईवीएफ, बहुत से आईयूआई सेंटर्स आपको ये बोल देते हैं कि यहाँ पर प्रोग्रेस होना मुश्किल की बात है और आप एज इन उनसे घबरा भी जाते हैं और आपको ऐसा लगता है कि ये चीज़ तो फैक्ट है ही नहीं, ये चीज़ तो ख़राब है। बट ऐसा कहीं नहीं है। अगर आप आयुर्वेद के साथ जुड़ते हैं तो अपना स्पर्म काउंट बड़ी जल्दी और बड़े अच्छे से एनहेंस करवा सकते हैं और अपने 30 महीने की रिपोर्ट में खुद ही जज कर सकते हैं कि आपने कितनी बेटर रिपोर्ट अपनी कर ली है या अपने स्पर्म काउंट कितने अच्छे कर लिए हैं। तो अगर आपको ओलिगोस्पर्मिया के बारे में रिगार्डिंग कुछ भी जानना हो या कुछ भी समझना हो तो ओ या आपको अपनी रिपोर्ट्स को शेयर करना हो या अपनी रिपोर्ट्स को आपने सिर्फ दिखाना भी हो तो आप नीचे दिए हुए नंबर पे आप हमें शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं या हमें कॉल कर सकते हैं, पूछ सकते हैं अपने ओलिगोस्पर्मिया के बारे में, अपने स्पर्म काउंट कम होने या मोटिलिटी कम होने के बारे में। और अगर हमें कोई सजेस्ट करना होता है टेस्ट तो हम आपको नॉर्मली फ़ोन पे भी सजेस्ट कर देते हैं कि आप ये टेस्ट करवा लीजिए, उसके बाद देखते हैं। और अगर हमने कुछ अलग सी चीज़ आपको बतानी हो कि क्या, कैसे और किस तरीके से आप ठीक हो सकते हैं, वो चीज़ भी हम बताते हैं। तो अगर आपको कैसा भी क्वेरी है माइंड में, माइंड में कैसे भी आपको चीज़ लग रही है कि ये चीज़ मेरे साथ गलत हो रही है या ये चीज़ मेरे साथ ऐसा है तो ऐसा नहीं होना चाहिए था, तो आप नीचे दिए हुए नंबर पर हमें फ़ोन कर सकते हैं, जान सकते हैं, उसका एक सुटेबल आंसर ले सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो please like, share, bell icon दबा दीजिएगा। Thank you and thank you very much.